Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 14th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 14 नवंबर 2021 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज का वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाय द वे मैं आप लोगों को बता दूं, आज संडे है, आज हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर डिस्कस नहीं करने वाले। संडे में हम लोग हर संडे को क्या करते हैं, वीकली कंपाइलेशन को कवर करते हैं। मतलब कि पिछले मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी करंट इश्यूज चर्चा में रहे हैं, प्लस जितने भी हमने आर्टिकल डिस्कस किए हैं, उन सब का एक छोटा सा रिवीजन होगा। बीच में आप लोग के लिए क्विजेस भी लगा रखे हैं, उसको भी सॉल्व करते रहना। तो आप लोगों ने पिछला सप्ताह जो भी पढ़ा है उन सब का एक ओवरव्यू आप लोग को मिलने वाला है, जिससे कि आप लोग लंबे समय तक चीज़ों को याद रखने वाले हो। तो रिविजन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और हर संडे हम लोग यहाँ पर एक काम भी करते हैं। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और ये है मेरी Instagram आईडी DeepakYadavEducation, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ हमेशा की तरह यार यहाँ तक पहुँच गए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट यही रहती है, डेली बेसिस पर मैंने आप लोगों के लिए टारगेट रखता हूँ रखता हूँ, जैसे कि आज का टारगेट भी है वन के प्लस लाइक्स आप लोगों को पहुंचाने हैं और डेली बेसिस पर आप लोग इतना सपोर्ट मुझे करते भी रहते हो। आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल, आज का कह लो या फिर जो पिछला सप्ताह का मंडे था, मंडे में हमने सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस किया था कोप 26 के बारे में। तो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये बन चुका है। कोप 26 का मीटिंग हम लोगों ने देखा है। सबसे पहली चीज आपको ध्यान रखना है, ये कोप 26 का जो समिट हुआ है वो कहाँ पे हुआ है, ग्लासगो के अंदर, स्कॉटलैंड में यह समिट हुआ। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आप लोग को ध्यान रखनी है, यहाँ पर क्या डिस्कशन हुआ कि क्लाइमेट चेंज को हम लोग किस प्रकार से टैकल कर सकते हैं, क्लाइमेट चेंज से कैसे लड़ सकते हैं, उसको लेकर यहाँ पर ये डिस्कशन हुआ है। तो क्या-क्या प्लेजेस ली गई हैं, क्या-क्या प्रोमिसेस करे गए हैं बहुत सारे कंट्रीज के थ्रू, वो यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है, मैं सारे सोर्सेस आप लोग को दिखाता रहूंगा कि कहाँ कहाँ से आर्टिकल्स को लिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, तो हाल ही में जो बहुत सारे कंट्रीज के लीडर्स हैं, इन्होंने क्या करा, इस पूरे कोप 26 के कॉन्फ्रेंस के अंदर इन्होंने काफ़ी सारे प्लेजेस ले लिए हैं, काफ़ी सारे प्रॉमिस करे हैं। पहला प्रॉमिस तो ये क्या है कि जो डिफॉरेस्टेशन है उसको कम करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है, पेड़ वगैरह काटे जा रहे हैं आजकल बहुत तेज़ी से, उनको कम से कम किया जाएगा। प्लस जो मीथेन है उसका एमिशन कम करेंगे। मीथेन क्या है, मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है जो कि काफ़ी हद तक पोल्यूशन करती है। प्लस अगर एनवायरनमेंट में ज़्यादा रिलीज कर दिया जाए तो एनवायरनमेंट को तो नुकसान है ही, साथ ही साथ ह्यूमन बींग्स को काफ़ी नुकसान है। तो मीथेन का एमिशन कम से कम करेंगे, ये फोकस यहाँ पर इस पूरे मीटिंग में रखा गया। प्लस यहाँ पे मैं आपको लोगों को बता दूं, भारत ने क्या अपना अनाउंसमेंट क्या दिया था। भारत ने अनाउंसमेंट किया है कि हम लोग साल 2070 तक कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ बढ़ेंगे, मतलब पोल्यूशन को कम से कम करेंगे। ये हमारा साल 2070 तक का टारगेट है, आपको इसके बारे में मालूम होगा। मैं आप लोगों को बताता हूँ मीथेन प्लेज के बारे में। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ है, यूरोपियन यूनियन ने और यूएस ने मिलकर डिस्कस किया है कि हम लोग मीथेन को कम से कम एक तरीके से प्रोड्यूस करने वाले हैं, या फिर जो मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, लगातार टेम्परेचर गर्म हो रहा है, टेम्परेचर गर्म हो रहा है तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं, जैसे कि यहाँ पर ग्लेशियर्स का पिघलना, सी लेवल का राइज होना। तो यहाँ पर क्या है, इसको रोकने की पूरी तरह से यहाँ पर बातचीत की गई है। यूरोपियन यूनियन और यूएस मिलकर ये काम करेंगे। यूएस और यूरोपियन यूनियन के साथ साथ लगभग 103 से ज़्यादा कंट्रीज है जिन्होंने मिलकर इसको साइन किया है। नाइजीरिया, पाकिस्तान ने भी इसको साइन किया है। ये कंट्रीज भी मिलकर यहाँ पर मीथेन को कम से कम एमिट करने वाली हैं, ऐसा फोकस रखा गया। अब आप कहोगे इंडिया कहाँ पर है, तो चाइना, रशिया और इंडिया, ये तीन ऐसी कंट्री हैं जिन्होंने इसको साइन अप नहीं किया है। इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया रखना है। उसके बाद दूसरा प्लेज लिया गया था डिफॉरेस्टेशन, मतलब कि जो पेड़ की कटाई आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा हो रही है उसको कम से कम करेंगे, क्योंकि एक डेटा हमारे पास आता यह है कि साल 2020 में दुनिया ने लगभग two lakh fifty eight thousand square kilometre का जो फॉरेस्ट है वो हमने खोया है। तो आप कह सकते हो दुनिया भर में इतना फॉरेस्ट ये खत्म हो चुका है साल 2020 के अंदर, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट है। और फॉरेस्ट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले रोल प्ले करता है ह्यूमन बींग्स की लाइफ में आप लोगों को मालूम होगा, ठीक है। अब ये जो पेड़ है ये क्या कर रहा है, ये हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करवा रहा है, प्लस यहाँ पर जो एक तरीके से जो भी यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड है उसको सबको एब्जॉर्ब कर रहा है, तो कितना ज़्यादा हेल्पफुल ये रहने वाला है, हमारे एनवायरनमेंट को किस प्रकार से प्रोटेक्शन दे रहा है, हम लोग को फूड प्रोवाइड करवा, करवा रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख पाओगे हम लोग को प्रोवाइड करवा रहा है। तो इससे क्या है, यहाँ पर अगर आप पेड़ को ही काट दोगे तो ये एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी हद तक नुकसान है, और एनवायरनमेंट को तो नुकसान पहुंचेगा, साथ ही साथ ह्यूमन बींग्स को भी नुकसान पहुंचेगा, ठीक है। तो ये मेन फोकस रखा गया है कि पेड़ को कम से कम काटा जाएगा, अफॉरेस्टेशन की तरफ बढ़ेंगे, मतलब पेड़ को लगाया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ये फोकस रखा गया था। देन उसके बाद एक यहाँ पर चर्चा की गई है क्लाइमेट फाइनेंस को लेकर। इंडिया ने यहाँ पर एक मुद्दा उठाया। इंडिया ने बोला कि आज के टाइम पर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, जो आज के टाइम पर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, क्या जैसे कि यहाँ पर यूएस हो गया या फिर यहाँ पर यूरोपियन यूनियन कंट्रीज हो गई, तो ये क्या करेंगे, ये पैसा प्रोवाइड करवाएंगे किसको, डेवलपिंग कंट्रीज को, ठीक है। क्या करेंगे, डेवलपिंग कंट्रीज को यहाँ पर पैसा प्रोवाइड करवाएंगे। डेवलपिंग कंट्रीज जैसे इंडिया हो गया, ठीक है, चाइना हो गया। तो यहाँ पर क्या है ना कि डेवलप्ड कंट्रीज पहले जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुआ था तो उसी समय पर इन्होंने दबा के पोल्यूशन किया। पोल्यूशन करने के बाद ये कंट्रीज कहाँ पे आज के टाइम पर पहुंच चुके हैं वो आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो काफी हद तक ग्रोथ करी है इन्होंने, लेकिन अब क्या है, अब पोल्यूशन करने के लिए क्या करा जा रहा है, बर्डन इन कंट्रीज के ऊपर डाला जा रहा है, डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर डाला जा रहा है, और डेवलपिंग कंट्रीज आज के टाइम पर डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ बढ़ रही हैं, ठीक है। तो पोल्यूशन वगैरह जाहिर सी जाहिर सी बात है लगातार हो रहा है, ठीक है, हमारी इकॉनमी वगैरह चल रही है, इन्हीं के बेसिस पर चल रही है। अब अगर हम लोग फैक्ट्रीज वगैरह को तुरंत बंद कर देंगे तो इससे हमारी इकॉनमी वगैरह काफ़ी तेज़ी से डाउन हो जाएगी। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए भारत ने डिमांड करा कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं इनको क्या करना है, इनको एक ट्रिलियन डॉलर तक यहाँ पे प्रोवाइड करवाना है। एक ट्रिलियन डॉलर एटलीस्ट इतना अमाउंट तो प्रोवाइड करवाना है ताकि क्लाइमेट चेंज से जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो लड़ सकें। ये मेन फोकस यहाँ पे रखा गया। देन उसके बाद भारत ने एक और इनिशिएटिव को लॉन्च किया इसी मीटिंग के दौरान, वो है infrastructure for resilient island states. देखो बहुत सारे स्टेट्स कौन से होते हैं, आइलैंड स्टेट्स, ठीक है, पानी के बीचों बीच आपको बहुत सारी कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगे, आइलैंड्स देखने को मिलेगा। तो उनको सपोर्ट करने की बात की है भारत ने। भारत ने बोला है कि हम लोग यहाँ पर प्रोजेक्ट्स लगाएंगे, पायलट प्रोजेक्ट्स लगाएंगे, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगे क्योंकि इनको काफ़ी खतरा है।
ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इंडिया की एक स्पेस एजेंसी है ISRO, Indian space research organisation, इसके बारे में आप लोग को मालूम होगा। ये क्या करेगा, ये एक स्पेशल डेटा बनाएगा और ये क्या करेगा, बहुत सारा जो डेटा, जैसे साइक्लोन को लेकर कोई डेटा हो गया, कोरल रीफ को हो गया, ठीक है, तो इन सब का जो डेटा है वो इन कंट्रीज को प्रोवाइड किया जाएगा ताकि ये कंट्रीज इस डेटा का एक अच्छा सा इस्तेमाल कर सकें। अब इसरो जो है ये सारा डेटा सैटेलाइट के थ्रू लेगा और फिर उसके बाद यहाँ पर इन लोगों को ये डेटा दिया जाएगा। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। ये हमने डिस्कशन किया था। देन उसके बाद एक इनिशिएटिव ये उठाया गया था, भारत के थ्रू यहाँ पर एक इनिशिएटिव उठाया गया है one sun one world one grid के बारे में। ठीक है, अब क्या है ना, देखो इस इनिशिएटिव के बारे में मैं लगभग अब मतलब पिछले महीने से कम से कम 20 बार बता चुका हूं। तो आज आप लोग मुझे समझाओगे, मैं पहले से ही सोच रखा था मैंने कि मैं आप लोगों से पूछने वाला हूं one sun one world one grid के बारे में। हमने लगभग, मैं फिर से बता रहा हूं, कम से कम 20 से 25 बार कवर कर लिया है पिछले एक से डेढ़ महीने में। The Hindu newspaper analysis में काफ़ी बार कवर किया, डेली करंट अफेयर वाले वीडियो में काफ़ी बार कवर किया। तो आज आप लोग मुझे समझाने वाले हो आखिरकार ये इनिशिएटिव क्या है, इससे क्या फ़ायदा होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में टाइप करना। आते हैं अगले आर्टिकल पर। आज मैं आपसे बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछने वाला हूं रिवीजन के दौरान। दूसरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, इसने यहाँ पर पुलिस रिफॉर्म्स को लेकर चर्चा की है। एनएचआरसी ने हमारे होम मिनिस्ट्री से बोला कि भाई आज के टाइम पर पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है, पुलिस के अंदर जो पॉलिसीज वगैरह हैं उनके अंदर बदलाव लेकर आओ। और यहाँ पर क्यों बदलाव लाया जाएगा, क्योंकि आज के टाइम पर हम लोगों ने देखा है कस्टडियल वायलेंस, इस प्रकार की चीज़ें ज़्यादा बढ़ रही हैं, पुलिस के ऊपर एक अथॉरिटी सही से काम नहीं कर पा रही है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए एनएचआरसी ने बोला है कि भाई क्या करना है, एक पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी बनाओ और यहाँ पर पुलिस के ऊपर भी पूरी तरह से निगरानी रखनी चाहिए। ठीक है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली हैं। अब देखो पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी को बनाने की बात, ये कोई नई बात नहीं है, ये बात 2006 से चल रही है, लेकिन आज के तारीख, तारीख के तारीख तक ये काम नहीं किया गया। 2006 में केस हुआ था Prakash Singh versus Union of India, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। जैसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट बड़े बड़े केस निकल कर आते हैं ना, उसी प्रकार से ये Prakash Singh versus Union of India का केस है। ठीक है, अब जो ये वाला केस हुआ था, यहाँ पर बातचीत की गई थी भाई पुलिस रिफॉर्म के लिए आपको एक पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी बनानी है, लेकिन आप देख पा रहे हो 2006 में बात हुई थी, लेकिन अभी तक यहाँ पर इसके ऊपर कोई काम नहीं किया गया है, कुछ यहाँ पर चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं हुई हैं। अब सबसे पहले हम समझेंगे आखिरकार ये पुलिस रिफॉर्म होता क्या है। तो पुलिस रिफॉर्म का मतलब यह है कि जो पुलिस की प्रैक्टिसेस हैं उनके अंदर चेंजेस लेकर आना। ठीक है, उनके यहाँ पर काफ़ी सारे चेंजेस लेकर आना, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारा ह्यूमन राइट वायलेशन हो जाता है, कस्टडियल वायलेंस देखने को मिलता है, उन सब चीज़ों के अंदर बदलाव करने का मेन काम करता है, ताकि पुलिस किस प्रकार से, मतलब पुलिस का जो इंटरेक्शन का तरीका है वो काफ़ी इंप्रूव हो जाए, ये यहाँ पर बोला गया। और जो पुलिस है ये कहाँ पर आता है आपको ध्यान रखना है, हमारे संविधान में जो एक तरीके से सेवन शेड्यूल के अंदर स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है, उसके अंदर स्टेट लिस्ट के अंदर आता है पुलिस का सब्जेक्ट, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। तो पुलिस यहाँ पर स्टेट लिस्ट के अंदर में आता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, इसके बारे में आप लोगों को एक छोटा सा आइडिया रखना है।
अब यहाँ पे मैंने आपको बताया जैसे कि पुलिस के अंदर बदलाव करने की बातचीत बहुत पहले से चल रही है, कोई नई बात नहीं है। 1977 से लेकर 1981 के बीच में भी बातचीत चली है, नेशनल पुलिस कमीशन बनाया गया। देन उसके बाद इसी कम, इसी पुलिस रिफॉर्म को करने के लिए 1998 में एक राइबेरियो कमेटी बनाई गई थी। देन उसके बाद 2000 में यहाँ पर पद्मनाभ भैया कमेटी बनाई गई। देन उसके बाद 2002 या 3 में मलिमत कमेटी बनाई गई। देन उसके बाद 2005 में पुलिस एक्ट ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई। 2006 में सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शंस आए Prakash Singh versus Union of India. ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसको हम डिस्कस करेंगे आखिरकार क्या क्या यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि किस प्रकार से पुलिस के अंदर रिफॉर्म्स होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद 2007 में सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन आया। 2015 में पुलिस एक्ट ड्राफ्टिंग कमेटी 2 आई, लेकिन अभी तक पुलिस के अंदर रिफॉर्म सही से करे नहीं गए। अब ये जो पिक्चर है इसको आपको रट के रख लेना है, पूरी तरह से दिमाग में छाप लेना है। जब भी पुलिस रिफॉर्म को लेकर बातचीत आती है बाहर कि हाँ आपको ये लिखना है, तो क्या करना है, फटाफट यहाँ पर आपको ये सातों पॉइंट छाप देना है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर जो ये Prakash Singh versus Union of India वाला स्टेट पूरा केस हुआ था, यहाँ पर कुछ सात डायरेक्शंस दिए थे। पहला डायरेक्शन ये दिया था कि पुलिस रिफॉर्म्स को लेकर पुलिस के अंदर अगर बदलाव करने तो उसके लिए हमें एक स्टेट सिक्योरिटी कमीशन बनाना चाहिए, ठीक है। दूसरा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया कि दो साल का टेन्योर होना चाहिए डीजीपी का। डीजीपी यहाँ पर कौन होते हैं तो आप लोग को मालूम होगा, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होते हैं। अब यहाँ पर क्या, अच्छा हम लोग यहाँ पे थे, ठीक है, तो हाँ डीजीपी कौन होता है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होते हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पर दो साल का उन्होंने टेन्योर होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि मान लो आज के टाइम पर बीजेपी की सत्ता है, ठीक है, यहाँ पर बीजेपी पावर में है, बीजेपी के टाइम पर उन्होंने एक डीजीपी को यहाँ पर हायर किया है, इस जगह पर लगा दिया है। मान लो कांग्रेस की कल आ गई सरकार, कांग्रेस ने क्या करा, उस डीजीपी को हटा दिया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टी के बदलने पर ऐसा काम नहीं होना चाहिए। यहाँ पर डीजीपी डीजीपी का जहाँ पर रखा गया उसको दो साल का टेन्योर तो फिक्स होना ही होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इसी प्रकार से जो एसपीज हैं, एचएचओज हैं, उनका भी दो साल का टर्म होना चाहिए। या फिर उसका यहाँ पर यह बोला गया जो सेपरेट इन्वेस्टिगेशन रखना चाहिए, ठीक है। देखो एक ऑफिसर होता है जो कि एक ऑफिसर होता है जो लॉ एंड ऑर्डर को देखता है, ठीक है। जो लॉ एंड ऑर्डर कोई खराब होगा तो उसमें कूट कूट पिटाई करके उसको सही कर देगा इंसानों को। एक दूसरा ऑफिसर होता है जो कि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन करता है। आज के टाइम पर क्या हो रहा है, वही ऑफिसर दोनों काम कर रहा है, वो लॉ एंड ऑर्डर को समझ रहा है, संभाल रहा है और उसके बाद वही स्पेशल इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, लॉ एंड ऑर्डर वाले का दिमाग अलग है, उसकी मेंटेलिटी अलग डेवलप हो चुकी है और इन्वेस्टिगेशन के लिए एक अलग से सीरियस बंदा चाहिए। तो इन दोनों को आपको सेपरेट करना होगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया सुप्रीम कोर्ट के थ्रू। देन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बोला आपको एक पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड बना लेना है। देन उसके बाद बताया गया कि आपको एक पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी बनानी है स्टेट लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल सभी जगह पर। देन उसके बाद सेटअप करनी पड़ेगी एक नेशनल सिक्योरिटी कमीशन। तो इस प्रकार से हम लोग बदलाव कर सकते हैं पुलिस रिफॉर्म्स के अंदर। इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है। मैंने आपको बता दिया है कि क्या क्या है, ये आप देख पाओगे। जो भी हमने यहाँ पर डिस्कस किया है इसको मैंने थोड़ा सा डिटेल में लिखित में यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया है कि सुप्रीम कोर्ट के क्या क्या डायरेक्शन है प्रकाश सिंह केस के अंदर। इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। हम लोग काफ़ी डिटेल में चले गए, लेकिन कोई बात नहीं, डिटेल में जाना इंपॉर्टेंट था। नाउ यहाँ पर ये सारे जो रिकमेंडेशन है ये एनएचआरसी ने दिया है ह्यूमन हिस्ट्री को कि भाई ये काम करो। तो एनएचआरसी आखिरकार क्या है आप लोगों को मालूम होगा।
एनएचआरसी के बारे में हम लोग कितनी बार पढ़ चुके हैं, काफ़ी बार हमने पढ़ा है कि एनएचआरसी जो इंडिया का है एक इंडिपेंडेंट स्टैट्यूटरी बॉडी है, इसको 12 अक्टूबर 1993 में बनाया गया था और फिर बाद में 2006 में इसके अंदर अमेंडमेंट हुआ। एनएचआरसी की फुल फॉर्म है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन और इसका मेन काम है ह्यूमन राइट्स को बचाना, ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्शन देना। मानव के राइट्स कौन कौन से, मानव का अधिकार जैसे कि right to life, right to liberty, right to equality, right to dignity, तो इस प्रकार के राइट्स को प्रोटेक्शन देने का काम करता है ह्यूमन राइट्स। तो सॉरी, ये नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इसके बारे में आप लोग को मालूम होगा, हमने काफ़ी बार डिस्कशन किया है ना। फिर उसके बाद एनएचआरसी एक मल्टी मेंबर बॉडी है, यहाँ पर बहुत सारे मेंबर्स देखने को मिलते हैं। एक चेयरमैन है, सात और अलग से मेंबर्स होते हैं। जो चेयरमैन होता है वो एक retired chief justice of India होता है या फिर सुप्रीम कोर्ट का एक जज होता है, उसको चेयरमैन बनाया जाता है। अब इन लोगों को अपॉइंट करने के लिए एक कमेटी बनाई जाती है। उस कमेटी को एक तरीके से यहाँ पर वो जो कमेटी है उस कमेटी को हेड करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर। देन उसके बाद उस कमेटी के अंदर और भी बहुत सारे लोग होते हैं, जैसे कि speaker of Lok Sabha, deputy chairman of Rajya Sabha, ये सभी लोग मिलकर एक कमेटी बनाते हैं। फिर उसके बाद इन लोगों को चूज करते हैं, फिर प्रेसिडेंट तक बात पहुंचाते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर प्रेसिडेंट इन सब चीज़ों को अपॉइंट करते हैं। देन उसके बाद एक व्यक्ति लगभग तीन साल तक यहाँ पर सर्व कर सकता है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में, ठीक है, और सत्तर साल तक एक मैक्सिमम एज होती है। जो प्रेसिडेंट है वो यहाँ पर इस व्यक्ति को जो भी यहाँ पर अपॉइंट किया गया है उनको रिमूव किया जा सकता है प्रेसिडेंट के थ्रू। तो इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया रखना है। आगे बढ़ते हैं। दोनों उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई थी गंगा रिवर डॉल्फिन के बारे में। तो न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि हाल ही में जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है उन्होंने यहाँ पर बहुत सारी गाइडलाइंस वगैरह जारी करी है कि हम लोग किस प्रकार से गंगा रिवर डॉल्फिन को बचा सकते हैं जो कि काफ़ी सारी जगह पर फंस जाती हैं, ठीक है। तो आर्टिकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन गंगा रिवर डॉल्फिन के बारे में जानना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था। अगर हम बात करें तो देखो जो गंगा रिवर डॉल्फिन है इसको नेशनल एक्वेटिक एनिमल घोषित कर दिया गया था साल 2009 में। इसके बारे में आइडिया रखना है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर जो रिवर डॉल्फिन है इसका साइंटिफिक नेम है प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका, और उसके बाद इसकी डिस्कवरी हुई थी सबसे पहली बात 1801 में। इसका हैबिटेट कहाँ पर है, कहाँ पर पाई जाती है, तो गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना, कर्नाफुली, सांगू रिवर सिस्टम में पाई जाती है। Ganga river dolphin fresh water में रहना पसंद करती है, साफ सुथरे पानी में रहना पसंद करती है, क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो कि जब ये साफ सुथरे पानी में रहेगी तो इससे हम लोग पता लगा सकते हैं कि जो जो पानी है जहाँ पर रिवर डॉल्फिन है वो एक साफ पानी है। इसके बारे में आप लोग एक, एक मतलब खुद ही आइडिया लगा सकते हो। पॉपुलेशन की बात करें तो आज के टाइम पर पॉपुलेशन काफ़ी कम भी आपको ये देखने को मिलेगी गंगा रिवर डॉल्फिन की। और इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसका इंपॉर्टेंस यही है कि हम लोग को रिवर की हेल्थ बता सकती है कि वहाँ पे साफ पानी है या नहीं है, क्योंकि वहाँ जहाँ पे डॉल्फिन पाई जाएगी मतलब वहाँ पर साफ पानी आपको देखने को मिलेगा। आज के टाइम पर इन डॉल्फिन को काफ़ी खतरा है, जैसे कि इनकी फिशिंग, फिशिंग करते वक्त इनको भी पकड़ लिया जाता है, जाल में फंस जाती हैं, प्लस पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, इंडस्ट्री हो गया, बहुत सारी एग्रीकल्चर पोल्यूशन निकलता है जो कि यहाँ पर जिसकी वजह से इन सारी डॉल्फिन्स को परेशानियाँ झेलने को मिल रही हैं। प्लस क्या सरकार आज के टाइम पर इनको बचाने का कोई काम नहीं कर रही, तो सरकार बहुत सारे प्रोजेक्ट चला रही है। एक है प्रोजेक्ट डॉल्फिन, जहां पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पूरा प्लान अनाउंस कर रखा है यहाँ पर। उसके बाद एक डॉल्फिन सेंचुरी, अभी आपको मालूम होगा हमने विक्रमशिला गंगा, गंगा डॉल्फिन सेंचुरी को बनाया था बिहार के अंदर। देन उसके बाद national Ganga river dolphin day भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं पाँच अक्टूबर को। तो डॉल्फिन का कितना बड़ा इंपॉर्टेंस है, एग्जाम में किस प्रकार से अलग अलग क्वेश्चन बन सकते हैं इस आर्टिकल के रिगार्डिंग, ये आप लोग देख पा रहे होंगे।
साथ ही साथ नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज के बारे में। तो हाल ही में न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि यहाँ पर चर्चा की जा रही थी कि जो ये ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस है इस बॉडी को बना देना चाहिए, मतलब कि जो जजेस के एग्जाम होते हैं, खासकर यहाँ पर जो मतलब कि डीजे होता है और एडीजे होता है, कौन कौन होते हैं डीजे एडीजे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। पहले हम लोग थोड़ा सा चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। आज के टाइम पर क्या होता है, मान लो यहाँ पर एक बॉडी है यूपीएससी, ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल देके समझा रहा हूँ, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, ये एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है। यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करवाने के बाद लोग क्या बन रहे हैं, आईएएस बन रहे हैं, आईपीएस बन रहे हैं, ठीक है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम भी यूपीएससी कंडक्ट करवा रहा है। तो यहाँ पर ये एक ऑल इंडिया एग्जाम है, ठीक है, सभी लोग एक साथ बैठकर एग्जाम दे रहे हैं। अब क्या होगा, ये सब लोग जब इनका सिलेक्शन हो जाएगा तो यहाँ पर यूपीएससी इनका इंटरव्यू वगैरह लेने के बाद क्या करेगा, इनको अपनी सर्विसेज पर छोड़ देगा, मतलब कि सर्विसेज पर भेज देगा, अलग अलग स्टेट्स के अंदर भेजा जाएगा। ऐसा थोड़ी ना है कि यहाँ पर जिस पर्टिकुलर जगह से एक व्यक्ति बिलोंग कर रहा है वहीं का वो आईएएस बनेगा, ऐसा तो नहीं होता, अलग अलग कार्डर मिलता है, आपको मालूम होगा, ठीक है। अब दूसरी चीज़ देखते हैं, इसी प्रकार से क्या होता है, जजेस के एग्जाम होते हैं। जजेस के जो एग्जाम होते हैं, खासकर जजेस की बात करें तो देखो पहले कोर्ट की बात करते हैं, होता है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के नीचे क्या आता है, हाई कोर्ट। हाई कोर्ट के नीचे क्या आता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, है ना। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया देखने को मिलेंगे, हाई कोर्ट के अंदर भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया देखने को मिलते हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर आपको डिस्ट्रिक्ट जज देखने को मिलता है, डीजे। डीजे के साथ साथ एक और होता है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, एडीजे, ठीक है, ये दोनों लोग होते हैं। इसके बारे में आइडिया रखना है। अब यहाँ पर जो डीजे और एडीजे का जो एग्जाम है वो कौन करवा रहा है, वो स्टेट कंडक्ट करवा रहा है। जैसे कि अलग अलग स्टेट के अलग अलग बॉडीज होती हैं। मान लो मैं यूपी से हूँ तो यूपी का बता रहा हूँ, यूपी यूपी पीएससी यहाँ पर ये कंडक्ट करवा रही है, ठीक है। उसी प्रकार से कोई यहाँ पर उत्तराखंड का हो गया तो उसकी बॉडी हो गई, राजस्थान का हो गया तो उसका वो आरपीपीएससी हो गया, ठीक है। तो मतलब आप कह सकते हो यहाँ पर इस प्रकार से अलग अलग जो स्टेट की बॉडीज है वो एग्जाम को कंडक्ट करवाती हैं। तो यहाँ पर यही मुद्दा उठाया जा रहा है। मुद्दा यह है कि जो ये एग्जाम है, अब यहाँ पर इस प्रकार से एग्जाम हो जाएगा। इस एग्जाम होने के बाद क्या होता है, हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं वो यहाँ पर एक व्यक्ति का इंटरव्यू ले लेंगे, जो भी यहाँ पर एग्जाम को क्लियर कर लेगा उस हाई, फिर उसके बाद क्या होगा, हाई कोर्ट का जो भी जजेस होगा वो यहाँ पर उस व्यक्ति का इंटरव्यू लेगा। इंटरव्यू करने के बाद यहाँ पर उसी स्टेट के अंदर उस व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया जाएगा। मान लो यूपी का व्यक्ति है, उसने यूपी में एग्जाम दिया, वो जज बन गया, यूपी के अंदर तैयार हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को मना किया जा रहा है कि ये चीज़ सही नहीं है। अब क्या करना चाहिए, इसके लिए हम लोगों को एक बॉडी बनानी चाहिए, that is all India judicial services. ये यहाँ पर सिंपल सा पूरा का पूरा आर्टिकल था कि हम लोग को क्या करना चाहिए, एक all India judicial service body बनानी चाहिए जो कि डीजे और एडीजे के एग्जाम है वो सब यहाँ पर एक ही पर्टिकुलर बॉडी के अंडर में कंडक्ट हो, एक साथ जजेस बने, जजेस बनने के बाद क्या हो, वो एक मतलब यूपी का कोई जज है तो वो कहीं और जाकर काम करेगा, ठीक है, उसको उसका कहीं और अपॉइंटमेंट होगा, उसको कोई दूसरी दूसरी जगह मिलेगी सब लोगों को, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इससे दिक्कतें भी क्रिएट होंगी। दिक्कतें क्या क्रिएट होंगी ना, कि सबसे बड़ी बात, जो भी हमारे एक तरीके से स्टेट होंगी उनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी। स्टेट को क्या प्रॉब्लम होगी कि भाई यहाँ पर उन लोगों की पावर खत्म हो जाएगी, ठीक है, स्टेट यहाँ पर अपने हिसाब से चीज़ों को नहीं चला पाएगा। तो ये चीज़ आप लोग देख पाओगे। तो ये चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी हैं कि क्या क्या है, क्या क्या प्रोविजंस आप लोगों को देखने को मिलते हैं। जजेस के बारे में मैंने आपको बता दिया। आज के टाइम पर जो अपॉइंटमेंट होता है तो आर्टिकल 233 और 234 का इस्तेमाल किया जाता है। जो भी हम लोग डिस्ट्रिक्ट जजेस को अपॉइंट करते हैं ना, उसके लिए आर्टिकल 233 और 234 के अंदर आपको सारे प्रोविजंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब किसी हम लोग जज को अपॉइंट करते हैं तो उसके लिए जो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन होता है वो एग्जाम कंडक्ट करवाता है, देन उसके बाद जो इंटरव्यू होता है वो हाई कोर्ट के जजेस लेते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। तो अब क्या है, इस चीज़ को खत्म करके क्या चाहिए हम लोग को, इस चीज़ को खत्म करके चाहिए हम लोग को ऑल इंडिया जज पूरे जुडिशियल सर्विस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग को चाहिए। इसके लिए क्या होगा, एफिशिएंट जुडिशरी होगी, क्योंकि एक व्यक्ति अपने स्टेट में काम नहीं करेगा, दूसरे स्टेट में जाके काम करेगा, तो इससे काफ़ी अच्छे से काम चलेगा। हर साल यहाँ पर पेपर कंडक्ट होंगे, क्योंकि जो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन वो सही से एग्जाम को कंडक्ट नहीं करवा पाता है, ये यहाँ पे बताया गया। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में। तो हाल ही में जो ministry of youth affairs and sports इन्होंने अनाउंस किया है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स 2021 को। और अभी यहाँ पर नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स में खाली हम लोगों को समझना यह है कौन कौन से अवार्ड आते हैं, आपसे ये पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में, ठीक है। एक आता है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, एक आता है अर्जुन अवार्ड, देन उसका द्रोणाचार्य, ध्यानचंद राष्ट्रीय खेल award, Maulana Abul Kalam Azad trophy, Tenzing Norgay national adventure award. तो ये अलग अलग अवार्ड्स है जो कि स्पोर्ट्स की कैटेगरीज में आते हैं, ये आप लोग को मालूम हुआ। एक एक अवार्ड के बारे में रिव्यू लेते हैं जल्दी से। तो जो मेजर ध्यानचंद खेल और खेल रत्न अवार्ड है, इसको पहले हम लोग राजीव गांधी अवार्ड भी बोलते थे, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी बोलते थे। इसको लाया गया था 1991 से लेकर 1992 के बीच में। जो भी स्पोर्ट्समैन काफ़ी हद तक बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा उसको अवार्ड दिया जाता था। इसके अंदर एक मेडल दिया जाता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है, 25 लाख रुपए दिया जाता है। उसी प्रकार से अर्जुन अवार्ड को बनाया गया था 1961 में। यहाँ पर भी गुड परफॉर्मेंस के लिए किसी व्यक्ति को यह अवार्ड दिया जाता है। कैश प्राइस 15 लाख रुपए का यहाँ पर मिलता है, ब्रॉन्ज स्टैचू मिलता है अर्जुन का, और ये चीज़ आप देख पाओगे एक स्क्रॉल भी मिलता है। द्रोणाचार्य अवार्ड यहाँ पे गुरु के लिए, मतलब कोच के लिए, तो कोच को ये अवार्ड दिया जाता है। इसको लाया गया था 1985 में। कोचेस को प्रोवाइड किया जाता है, 15 लाख रुपए का कैश मिलता है, प्लस यहाँ पर द्रोणाचार्य का एक ब्रॉन्ज स्टैचू मिलता है और एक स्क्रॉल ऑफ ऑनर मिलता है। उसी प्रकार से मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी है, इसको बनाया गया था 1956 से लेकर 57 के आसपास। ये यूनिवर्सिटी लेवल स्पोर्ट्स को देखता है, जो टॉप परफॉर्मेंस यूनिवर्सिटी है उनको यहाँ पर ये अवार्ड मिलता है। और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार इसी प्रकार से यहाँ पर ये कॉर्पोरेट एंटिटीज़ को दिया जाता है, ठीक है। इसको लाया गया था 2009 के अंदर। प्लस सरकार आज के टाइम पर अलग बहुत सारे इनिशिएटिव चला रही है स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए, इसको आप लोग रीड कर सकते हो। मैं अभी रीड ही करूंगा यहाँ पर, तो इससे अच्छा है आप लोग यहाँ पर रीड कर लेना, पीडीएफ आपके पास आ ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था आदि शंकराचार्य जी के बारे में। तो हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक 12 फुट का स्टैचू अनवील किया है आदि शंकराचार्य जी का केदारनाथ के अंदर। तो आदि शंकराचार्य जी के बारे में मैंने आपको बताया था, इनका जन्म इलेवन मई ग्यारह मई सेवन एटी एट एडी के आसपास हुआ था केरला के अंदर। उसके बाद इन्होंने समाधि ले ली थी लगभग 33 की उम्र में, कहाँ पर, केदार तीर्थ पर। देन उसके बाद यहाँ पर शिव जी के काफ़ी बड़े भक्त हैं।
प्लस यहाँ पर आप देख पाओगे इनके थ्रू काफ़ी सारे मेन काम किए गए हैं, जैसे कि ब्रह्मसूत्र भाष्य और भी बहुत सारी कमेंट्रीज वगैरह इनके थ्रू लिखी गई हैं। प्लस और भी बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूशन किया है, हिंदुइज्म को वापस से रिवाइव किया है, वापस से जीवित किया है इंडिया के अंदर, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। अब यहाँ पर जितने भी आर्टिकल मैंने डिस्कस किए हैं इसके रिगार्डिंग आप लोग को करना क्या है, एक क्विज को सॉल्व करना है, ठीक है। मुझे लग रहा है ये क्विज हमने दूसरा लगा दिया, एक क्विज पुराना लगा दिया है, तो इसको मत देखना, ठीक है। <laughs> ये क्विज बहुत पुराना लग गया है, इसको मत देखना, ठीक है, इसको छोड़ दो। स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। तो उसके बाद नेक्स्ट डे पे हमने डिस्कस किया था खासी इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी बिल 2021 के बारे में। तो हाल ही में जो खासी का ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, देखो पाओगे आज के टाइम पर ना बहुत सारे जो एक तरीके से ट्राइबल स्टेट्स देखने को मिलेंगे। ट्राइबल स्टेट्स खासकर ट्राइबल एरियाज में असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है। ये चार स्टेट ऐसे हैं जिनको सातवें शेड्यूल, सॉरी छठे शेड्यूल के अंदर इनको पावर दे रखी है कि अपना ये ऑटोनोमस काउंसिल बना सकते हैं। तो उनके पास खुद का ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाता है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो कौन से स्टेट्स हैं वो चार स्टेट्स ये हैं जिनके पास ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बारे में आइडिया रखना है। तो अभी यहाँ पर खासी के बारे में बात हो रही है। खासी जो ट्राइबल पीपल हैं, खासी वाले जो आदिवासी लोग हैं कहाँ पे रहते हैं, मेघालय के अंदर रहते हैं, ठीक है। तो मेघालय के अंदर एक बिल लाया जा रहा है जिसको बोला गया है Khasi inheritance of property bill 2021। अब इस बिल के अंदर क्या बताया गया है, देखो देखो तीन प्रकार की चीज़ होती हैं। पहले हम लोग यहाँ पर समझेंगे खासी के बारे में। तो ये जो मेघालय का मैप है, मेघालय में आप देख पाओगे यहाँ पे गारो ट्राइब रहती है, ये गारो वाली ट्राइब रहती है, खासी वाली ट्राइब यहाँ पर रहती है, ठीक है, जिसको यहाँ पर खासी हिल्स बोला गया है। अब हुआ क्या है, जो खासी हिल्स है आज के टाइम, जो सॉरी यहाँ पर जो खासी ट्राइब्स है बेसिकली, तो इन ट्राइबल पीपल के अंदर काफ़ी अलग तरीके का रिवाज चलता है। जैसे कि यहाँ पर आज के टाइम पर आप लोगों को पता होगा नॉर्मली होता क्या है कि किसी व्यक्ति की शादी हो गई, मान लो यहाँ पर ये एक मैन है और ये एक विमेन है, अब इन दोनों की शादी हुई है तो क्या होता है, जो विमेन है वो अपना घर वर छोड़कर क्या करती है, मैन के साथ घर में रहती है उसके। लेकिन यहाँ पर उल्टा होता है, यहाँ पर जो मैन है वो अपना घर बार छोड़कर विमेन के साथ रहता है। ये मैंने आप लोगों को समझाया था, आप लोगों को मालूम होगा, सब कुछ उल्टा है। प्लस यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ वगैरह हैं, अब जैसे जनरली क्या होता है, प्रॉपर्टीज़ किसकी होती हैं, लड़के की होती हैं, ठीक है, कोई भी छोटा सा लड़का है उसकी हो जाएगी, उसके नाम में दी जाएंगी सारी प्रॉपर्टीज़। लेकिन यहाँ पर नहीं होता, यहाँ पर जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो सब लड़कियों की होती हैं, या फिर एक छोटी सी छोटी जो लड़की होती है, मान लो अगर दो लड़की एक बड़ी एक छोटी है तो, तो सारी प्रॉपर्टी छोटी वाली लड़की के नाम में जाएगी, जिसको यंगेस्ट डॉटर खतदू बोला जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। तो क्या हुआ, अभी यहाँ पर जो बिल लाया गया है इसी में ये चर्चा की गई, भाई ऐसा नहीं होगा। इस बिल के अंदर क्या है, इस बिल के अंदर बोला है जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है सब चीज़ों का, प्रॉपर्टीज़ का, वो यहाँ पर सभी बच्चों में होना चाहिए, ठीक है। बाप लड़के को कोई प्रॉपर्टी नहीं दे रहे हो, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर जो लड़की है उसे प्रॉपर्टी दे रहे हो, लड़की में भी सबसे छोटी वाली लड़की को प्रॉपर्टीज दे रहे हो, तो यहाँ पर क्या है, जो प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक तरीके से सबके अंदर इक्वल होना चाहिए, ये यहाँ पर इस बिल के अंदर बताया गया था। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था पीसीए फ्रेमवर्क को लेकर। तो हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क को अनाउंस किया है। और प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क क्या होते हैं आप, मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहली बात, पीसीए फ्रेमवर्क को 2002 के अंदर लाया गया था सबसे पहली बार। यहाँ पे होता क्या है, जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं, जो छोटे मोटे बैंक्स होते हैं, उनको यहाँ पर डूबने से बचाया जाता है।
इस पीसीए फ्रेमवर्क का मेन काम है कि चेक करते रहना कि यार कोई जो कमर्शियल बैंक है उनके अंदर नॉन परफॉर्मिंग एसेट वाली दिक्कत तो नहीं है, उन्होंने कहीं लोन दे रखा है, लोन किसी को दे दिया और बैंक के पास लोन वापस से नहीं आ रहा, ना ही लोन आया ना ब्याज आया, तो बैंक खतरे में पहुंच गया, बैंक डूब ना जाए, तो इसको लेकर अलर्ट जारी करता है। अलर्ट जारी करने के बाद उसकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसी वजह से आरबीआई ये काम करता है, पीसीए फ्रेमवर्क को लेकर आता है। पीसीए फ्रेमवर्क का मेन काम यह है जो छोटे मोटे बैंक है उनको सपोर्ट करना, उनको दिक्कतों से बचाना। तो अब की बार जो फ्रेमवर्क आए हैं ये साल 2022 से लागू होने वाले हैं। इस फ्रेमवर्क के अंदर सभी छोटे मोटे बैंक्स को लाया जाएगा एक्सेप्ट पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ छोटे छोटे कमर्शियल बैंक्स के ऊपर ये लागू होगा। क्या होगा, इनकी एसेट क्वालिटी देखी जाएगी, जिस बैंक की एसेट क्वालिटी अच्छी है, जहां पर एसेट सबसे ज़्यादा है तो वो ग्रो करेगा। डेफिनेटली अगर उन, उनका एनपीए रेशियो देखा जाएगा कि कहीं उन्होंने ज़्यादा लोन तो नहीं दे रखा है, ज़्यादा लोन दे रखा है तो वापस आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी, ठीक है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्या होता है मैंने आप लोगों को बता ही रखा है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे। और दूसरा जो सी ए आर होता है ये कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है। आप कह सकते हो प्रॉफिटेबिलिटी को हम लोग बोल सकते हैं कि मतलब किसी बैंक की कितनी प्रॉफिटेबिलिटी है वो यहाँ पर देखी जाएगी, वो उसके पास प्रॉफिट ज़्यादा या कम है, अगर कम होगा तो उसको इस लिस्ट के अंदर डाल दिया जाएगा पीसीए फ्रेमवर्क के अंदर, ठीक है, ताकि उस बैंक के ऊपर काम किया जा सके और जो उसका जो भी यहाँ पर लॉस हुआ है उसको एक तरीके से रिकवर करने के बाद उस बैंक को वापस से लाया जाए। ये मेन काम रहता है। I hope आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था कि आज के टाइम पर ईरान ने कोशिश करी है यूरेनियम का एनरिचमेंट करने की। यूरेनियम को काफ़ी मात्रा में एनरिच किया है। एनरिच का मतलब क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। तो अभी क्या है, यूरेनियम को एनरिचमेंट को रोकने के ऊपर काम किया जा रहा है। प्लस ईरान और एक तरीके से बहुत सारी कंट्रीज़ के बीच में, खासकर यूएस के बीच में 2015 में एक न्यूक्लियर डील हुआ था, जहां पर ईरान के ऊपर फोकस रखा था ईरान यूरेनियम का एनरिचमेंट ना करे, क्योंकि यूरेनियम का एनरिचमेंट एक मात्रा से ज़्यादा पर होने पर उससे न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया जा सकता है और न्यूक्लियर बॉम्ब अपने आप में खतरनाक होता है। तो यहाँ पर हम लोग समझेंगे एनरिचमेंट क्या होता है, ठीक है। खासकर ये मान लो यूरेनियम है, यूरेनियम यहाँ पर दो प्रकार का देखने को मिलेगा, एक है 238 और 235। 238 ज़्यादा खतरनाक नहीं है। हम लोग को अगर न्यूक्लियर वेपन्स बनाने हैं तो उसके लिए हम लोग को क्या चाहिए, 235 चाहिए, ठीक है। और 235 वाले को निकालते हैं हम लोग 238 के अंदर से, निकालने को, एक्सट्रैक्ट करने को, प्रोसेस को बोलते हैं यूरेनियम एनरिचमेंट। इसके बारे में आप लोग को समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। ये आप लोग देख पाओगे, मैं आपको समझाता हूँ। ये मान लो एक प्रोसेस है पूरा का पूरा, ये सेंट्रीफ्यूज है। यहाँ पर क्या होगा, जो यूरेनियम 238 है, 238 है, 238 थोड़ा सा भारी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर 238 को डाला जाएगा, 238 यहाँ पर जो है अलग हो जाएगा और 235 अलग हो जाएगा। 235 वाले को निकाल दिया जाएगा इसमें से और 235 वाले को निकालने का ये जो प्रोसेस है इसको अलग करने का, यहाँ पर इसी को हम लोग बोलते हैं यूरेनियम एनरिचमेंट। अब जो 235 है इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है गलत तरीकों से। अगर आप लोगों ने 90% तक 235 का एनरिचमेंट कर लिया, ठीक है, 90% तक आप लोगों ने यहाँ पर यूरेनियम 235 को बना लिया, तो इससे आप लोग न्यूक्लियर वेपन्स को बना सकते हो और ये अपने आप में काफ़ी बड़ा कंसर्न है दूसरी कंट्रीज़ के लिए। तो ये यहाँ पर इसी चक्कर में एक न्यूक्लियर डील हुई थी 2015 में, आप लोगों को मालूम होगा, ईरान ने plus P five plus one countries ने, P five plus one countries कौन कौन सी हैं, USA, UK, France, China, Russia, Germany, इन कंट्रीज़ ने मिलकर डिस्कशन किया था कि ईरान के ऊपर जितने भी सैंक्शंस लगे हैं उन सैंक्शंस को हटा दिया जाएगा, लेकिन क्या होगा कि ईरान को क्या करना पड़ेगा, यूरेनियम का एनरिचमेंट नहीं ख़त्म करना पड़ेगा, ठीक है। ये यहाँ पर फोकस रखा गया था। इस डील को हम लोग joint comprehensive plan of action भी बोलते हैं। ईरान एग्री कर गया, ईरान ने बोला ठीक है हम लोग अपनी न्यूक्लियर एक्टिविटी को कम कर देंगे, हमारे ऊपर से आप सैंक्शंस को हटा दो। फिर ये एग्रीमेंट चलता रहा। देन उसके बाद आज के टाइम पर क्या हुआ, आ, मतलब पहले क्या हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप आ गए। डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर क्या करा, इस डील को बेकार कर दिया, रद्द कर दिया। डील को रद्द करने के बाद बोला यूएसए को बाहर निकालने के बाद इन्होंने ईरान के ऊपर वापस सैंक्शन लगा दिए। देन उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप का शासन खत्म हुआ, जो बाइडन आ गए। जो बाइडन ने यही काम किया है। जो बाइडन अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो बाइडन कोशिश ये कर रहे हैं कि डील को वापस से कराया जाए और ईरान के ऊपर यहाँ पर यूरेनियम एनरिचमेंट को लेकर एक रोक लगाई जाए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल चर्चा में था, यहाँ पे हमने डिस्कस किया था इंक्रीज रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन को लेकर। तो लेपर्ड आज के टाइम पर काफ़ी तेज़ी से खत्म हो रहे हैं। लेपर्ड के अंदर अगर हम बात करें 83% तेज़ी से एक्सटिंक्शन देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम पर, खासकर नॉर्थ इंडिया के अंदर, क्योंकि रोड्स का डेवलपमेंट काफ़ी तेज़ी से हो रहा है। अब रोड वगैरह तेज़ी से बनाई जा रही है तो इसकी वजह से यहाँ पर लेपर्ड खत्म हो सकते हैं आने वाले 50 सालों के अंदर पूरी तरह से, जो कि अपने आप में एक कंसर्न वाली बात है, क्योंकि इससे इकोलॉजिकल इम्बैलेंस देखने को मिल सकता है। तो लेपर्ड यहाँ पर आप देख पाओगे, लेपर्ड के बारे में आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहली बात, आपको ज़्यादातर लेपर्ड ये आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर अफ्रीका के सब सहारा वाला रीजन में। ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, इसका जो हरा वाला एरिया है ये वाला सब सहारन रीजन कहलाता है। लेपर्ड की बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम होता है पैंथेरा पैराडस, इसके बारे में ध्यान रखना। लेपर्ड यहाँ पर एक छोटा सा कैट के तौर पर भी देखा जाता है और प्लस यहाँ पर अलग अलग प्रकार के लेपर्ड्स होते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहली बात यहाँ पर आपको देखना यह भी है लेपर्ड खाता क्या है, तो ये बहुत सारे हर्बीवोर्स एनिमल्स को खाते हैं, जैसे कि चीतल, हॉग डियर, वाइल्ड बोर, इन सारे एनिमल्स को खाता है। एक, एक फॉर्म लेपर्ड की होती है मेल, मेलानिस्टिक लेपर्ड, ठीक है। मेलानिस्टिक को समझने से पहले आपको मेलानिज्म समझना पड़ेगा। मेलानिज्म का मतलब होता है एक ऐसा लेपर्ड जिसका पूरी जो खाल है वो पूरी ब्लैक है, पूरी खाल ब्लैक होती है। देखो एक लेपर्ड तो ऐसा होता है जिसपे स्पॉटेड यहाँ पर ब्लैक कलर है, लेकिन दूसरा लेपर्ड ऐसा होता है जहाँ पर पूरा का पूरा वो ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। जो मेलानिस्टिक लेपर्ड होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लैक पैंथर बोलते हैं, ध्यान रखना इसके बारे में। तो इस प्रकार से वो लेपर्ड दिखता है, ठीक है। ये है, इसके पे डॉट डॉट है, लेकिन यहाँ पर ये आप लेपर्ड देख पा रहे होंगे, ये ब्लैक पैंथर कहलाता है, ठीक है। ये आपको आइडिया रखना है। आज के टाइम पर भारत के अंदर जो पॉपुलेशन है लेपर्ड की वो काफ़ी बड़ी है साल 2014 से, लेकिन यहाँ पर इसी प्रकार से अगर काम चलता रहा, रोड्स का कंस्ट्रक्शन चलता रहा, तो आने वाले टाइम पर चीज़ें खत्म होती हुई नजर आएंगी। फिर उसके बाद हमने कुछ टर्टल्स के बारे में डिस्कशन किया था, इंडियन फ्लैपशेल टर्टल के बारे में। तो हाल ही में बहुत सारे फॉरेस्ट ऑफिशियल हैं ओडिशा के, इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारे टर्टल की स्मगलिंग करी है, इस वजह से चर्चा में था। तो मैंने आपको फ्लैपशेल टर्टल के बारे में बताया था, आज भी बता देता हूँ। इंडियन फ्लैपशेल टर्टल एक फ्रेश वाटर स्पीशी है, साफ पानी में रहने वाला यहाँ पर प्रजाति आपको ये देखने को मिलेगा। और यहाँ पर क्या है, बहुत छोटे साइज़ का होता है, 350 मिलीमीटर तक की यहाँ पर इसकी लेंथ देखने को मिलती है। इसका साइंटिफिक नेम है लिसेमिस पैंक्टेटा, तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश के अंदर पाया जाता है, म्यांमार में भी पाया जाता है। प्लस उसके बाद ये ज़्यादातर यहाँ पर रिवर्स, पॉन्ड्स, लेक्स, इन सभी जगह पर रहता है, ठीक है। टर्टल यहाँ पर, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। टर्टल को आज के टाइम पर खतरा क्या है, इसकी स्मगलिंग काफ़ी हद तक होती है, इसको मार दिया जाता है। मारा क्यों जा रहा है, क्योंकि इसकी स्किन का इस्तेमाल किया जाता है, लेदर बनाया जाता है।
प्लस उसके बाद यहाँ पर कभी कभी यहाँ पर क्या होता है, जिसको मीट की तरह इस्तेमाल किया जाता है, मीट की तरह बहुत ज़्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं, साथ ही साथ कभी कभी दवाइयों की तरह इस्तेमाल किया जाता है। नाउ इनको बचाने के लिए सरकार बहुत सारे काम कर रही है। आज के टाइम पर कुरमा ऐप को बनाया गया है, आपको मालूम होगा। तो कुरमा ऐप क्या है यहाँ पर, जहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको टर्टल्स के रिगार्डिंग मिलेगी, ठीक है। लगभग यहाँ पर 29 स्पीशी हैं फ्रेश वाटर टर्टल की, टॉर्टोइस की, इनकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको कुरमा ऐप पर मिलती हैं। उसी प्रकार से हम लोग वर्ल्ड टर्टल डे को भी ऑब्जर्व करते हैं। वर्ल्ड टर्टल डे को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है तेईस मई को, इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया रखना है। देन उसके बाद 2020 में पद्मा 2020 के पद्मा अवार्ड्स के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई थी। तो हाल ही में जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, इन्होंने पद्मा अवार्ड्स को प्रेजेंट किया है। लगभग 119 लोगों को ये पद, पद्मा अवार्ड्स दिए गए। तो पद्मा अवार्ड्स के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि प्रीलिम्स में आपसे पूछी जा सकती है। पद्मा अवार्ड्स को हर साल अनाउंस किया जाता है रिपब्लिक डे पर। अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर पद्मा अवार्ड्स को सबसे पहली बार लाया गया था 1954 में। एक हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड देखने को मिलता है ये, हाईएस्ट सिविलियन ऑनर देखने को मिलता है ये। उसके बाद पद्मा अवार्ड्स की बात करें तो इसमें तीन अलग अलग पद्मा अवार्ड्स आते हैं, ठीक है। एक होता है पद्म विभूषण, एक होता है पद्म भूषण और तीसरा होता है पद्मश्री। लेकिन उससे पहले आपको समझना यह है कि इन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने एक हटके काम किया है, लोगों से बिल्कुल हटकर सोच है, लोगों से बिल्कुल हटकर काम किया है, उन लोगों को यहाँ पर ये अवार्ड्स दिया जाता है। पद्म विभूषण की बात करें, ये भी एक्सेप्शनल लोगों को दिया जाता है, पद्म भूषण भी और पद्मश्री भी। इसका सीक्वेंस देखोगे तो टॉप पर पहले विभूषण आता है, दूसरे नंबर पर भूषण आता है और तीसरे नंबर पर श्री आता है। इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। अब आपका एक क्वेश्चन होगा कि कौन कौन से फील्ड में दिया जाता है, क्या काम करना होगा। देखो कोई भी काम, हर एक फील्ड में यहाँ पर अवार्ड दिया जाता है, चाहे वो यहाँ पर आर्ट की फील्ड हो, चाहे वो सोशल वर्क हो, पब्लिक अफेयर हो, साइंस इंजीनियरिंग हो, ट्रेड हो, इंडस्ट्री हो, medicine, literature, education, sports, civil service, कोई सा भी यहाँ पर फील्ड हो, सभी जगह पर इन अवार्ड्स को दिया जाता है। आप इनको लोगों को सेलेक्ट कैसे करते हैं, तो लोगों को सेलेक्ट करने के लिए हमारे पास बनती है एक पद्म अवार्ड्स कमेटी। यहाँ पर अवार्ड दिया जाता है रिकमेंडेशन के बेसिस पर एक कमेटी तैयार की जाती है। एक, एक कमेटी जो है वो उसको पूरी तरह से बनाया जाता है हमारे प्राइम मिनिस्टर। हर साल यहाँ पर उसको कमेटी को बनाया जाता है। कमेटी बनाने के बाद यहाँ पर जो है लोगों को सेलेक्ट किया जाता है। लोगों को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अवार्ड्स दिए जाते हैं और वो जो अवार्ड्स है वो हमारे प्रेसिडेंट देते हैं। इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है। नाउ अब आप लोग यहाँ पर जब से हमने यहाँ पर डिस्कस किया, जो ट्राइबल वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, उसके बाद से पद्मा वाले आर्टिकल्स तक आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आप लोग यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो आराम से, ठीक है। उसके आंसर मैंने आप लोगों को आगे प्रोवाइड करवा रखे हैं। नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे, इंडिया फ्रांस के डिफेंस रिलेशनशिप को लेकर हमने डिस्कशन किया था, तो इसके बारे में आप लोगों को मालूम होगा। तो हाल ही में इंडिया फ्रांस के बीच में एक, एक स्ट्रेटेजिक डायलॉग हुआ है, जहां पर दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर डिस्कस किया है कि हम लोग अपने कंट्रीज़ के जो डिफेंस और सिक्योरिटी का पार्टनरशिप है उसको बढ़ाने वाले हैं। दोनों कंट्रीज़ यहाँ पर मैरीटाइम के लेकर वर्क करेंगी, साइबर डोमेन में काम करेंगी, स्पेस को लेकर काम करेंगी। तो खासकर डिफेंस रिलेशनशिप को और ज़्यादा बढ़ाने की बातचीत की गई है। अगर हम इस डायलॉग के हाईलाइट्स को देखें तो सबसे पहली बात बातचीत की कि फ्रांस हम लोग के आत्मनिर्भर भारत को सपोर्ट करेगा।
फ्रांस यहाँ पर हम लोगों को एक तरीके से डिफेंस के मामले में काफ़ी कुछ हेल्प कर रहा है। जॉइंट रिसर्च के ऊपर दोनों कंट्रीज़ काम कर रही हैं, डिफेंस इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर काम किया जाएगा, दोनों कंट्रीज़ मिलकर रिसर्च करेंगी, टेक्नोलॉजी के डेवलप करेंगी, भारत के अंदर ही डेवलप किया जाएगा। तो इसकी वजह से जो भारत है वो आत्मनिर्भर भारत बन पाएगा। तो कहीं ना कहीं फ्रांस हम लोगों के जो सेल्फ रिलायंट इंडिया है उसके कॉन्सेप्ट को सपोर्ट कर रहा है। देन उसके बाद यहाँ पर जो भारत का एक इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है, जहाँ पर हम लोगों ने फोकस रखा है कि हम लोग चाइना को टैकल करेंगे, इंडो पैसिफिक वाले रीजन को एक सिक्योरिटी भरा रीजन बनाएंगे। तो वहाँ पर एक तरीके से फ्रांस ने अपना यहाँ पर सपोर्ट दिखाया है। फ्रांस हमारे साथ यहाँ पर भी खड़ा हुआ है, ये आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। देन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ है, उसके बाद इस मीटिंग के अंदर और भी चीज़ें चर्चा हुई है, जैसे कि यहाँ पर फ्रांस ने बोला कि हम लोग अपने रिलेशंस इंडिया के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा करने वाले हैं। हाल ही में अभी एक ग्रुप के बारे में अनाउंसमेंट हुआ था जिसका नाम है ऑकस। ऑकस का मतलब है ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस, ठीक है, इन तीनों कंट्रीज़ का ग्रुप था। अभी क्या हुआ, इन तीनों कंट्रीज़ के बीच में यहाँ पर जो ये तैयारी किया गया था पूरा का पूरा ग्रुप, इससे फ्रांस नाराज़ भी हुआ था सबमरीन को लेकर। अभी फिलहाल मामला सुलझ चुका है। तो ऑकस तो इंडो पैसिफिक वाले रीजन के ऊपर काम कर ही रहा है, प्लस उसके बाद फ्रांस भी चाहता है कि भारत को सपोर्ट करे इंडो पैसिफिक वाले स्ट्रेटेजी के ऊपर। प्लस भारत और फ्रांस के अगर हम रिलेशन देखें, इसका बैकग्राउंड देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फ्रांस हमारे लिए, ठीक है। फ्रांस हमारी एक ऐसी कंट्री बना है जिसने जिसने भारत के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को साइन किया जब कोल्ड वॉर खत्म हुआ था जनवरी 1998 में। उसके बाद फ्रांस की बात कर रहे थे तो हम लोग, फ्रांस इकलौती ऐसी कंट्री था, मतलब कुछ कंट्रीज के अंदर ही आता था जिसने भारत के न्यूक्लियर वेपन टेस्ट को सपोर्ट किया था। 1998 में भारत ने यहाँ पर एक न्यूक्लियर वेपन टेस्ट किया था, इंडिया का एक डिसीजन था, इसको फ्रांस ने सपोर्ट किया। बाकी सारी कंट्रीज यहाँ पर भारत की आलोचना ही कर रही थी, तो यहाँ पर इस वजह से फ्रांस इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद डिफेंस कोऑपरेशन के बारे में चर्चा होती है, तो दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर यहाँ पर अपने कंट्रीज़ के बीच में डिफेंस डायलॉग होता है मिनिस्ट्रियल लेवल पर, तो दोनों कंट्रीज़ काफ़ी अच्छी तरीके से एंगेज हैं खासकर डिफेंस के मामले में। उसके बाद इंडिया और फ्रांस के बीच में तीन अलग अलग सर्विसेज होती हैं, तीन अभ्यास होते हैं, इसके बारे में आप लोगों को मालूम होगा। एक होता है एक्सरसाइज शक्ति, दूसरा होता है एक्सरसाइज वरुण और तीसरा होता है एक्सरसाइज गरुण। इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। दोनों कंट्रीज के आर्मी के बीच में ये वाली एक्सरसाइज होती है, नेवी के बीच में ये वाली होती है और एयरफोर्स के बीच में ये वाली होती है। प्लस उसके बाद भारत और इंडिया के बीच में एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर डील है, वो है फ्रांस की जो हमारे रफाल वाली डील है, वो काफ़ी पॉपुलर डील ये आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, जिसको लेकर आज के टाइम पर काफ़ी चर्चा हो रही है। प्लस उसके बाद यहाँ पर फ्रांस यहाँ पे क्या है, आई ओ आर ए का ट्वेंटी थर्ड मेंबर भी बन चुका है। आप लोगों को मालूम होगा I R A का मतलब है इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन, ठीक है, इसका तेईसवां मेंबर फ्रांस बन चुका है। आई ओ आर ए क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये एक तरीके से एक बॉडी आपको देखने को मिलेगी जो कि इंडियन ओशन को लेकर काम करती है। यहाँ पर इसके अंदर जितने भी कंट्रीज़ हैं वो इंडियन ओशन के आसपास वाली कंट्रीज़ हैं, लेकिन फ्रांस एक ऐसी कंट्री है जो कि इंडियन ओशन से काफ़ी दूर आपको देखने को मिलेगा। आज के टाइम पर इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के अंदर लगभग टोटल तेईस मेंबर्स हैं और इस बॉडी को बनाया गया था 1997 में इंडिया और साउथ अफ्रीका के थ्रू। तो ये कंट्रीज आज के टाइम पर मेंबर्स हैं, इसके बारे में आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हो। इंडिया भी यहाँ पर रिम एसोसिएशन का मेंबर ये देखने को मिलेगा। फ्रांस सबसे लास्ट कंट्री है जो कि यहाँ पर इसके अंदर ऐड हुआ था।
फिर उसके बाद हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था स्टबल बर्निंग का आखिरकार क्या इंपैक्ट पड़ रहा है रेस्पिरेटरी हेल्थ के ऊपर। तो यहाँ पर एक स्टडी कंडक्ट करी गई है पंजाब के अंदर, जिसने बताया है कि जो पोल्यूशन है स्टबल बर्निंग के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। स्टबल बर्निंग क्या होती है? जो पराली होती है। हमने यहाँ पर क्या करा, एक तरीके से फसल को उगाया, उगाने के बाद यहाँ पर कटाई करी, देन उसके बाद कुछ वेस्ट बच जाता है, इसको जला दिया जाता है। जलाने से इस प्रकार से धुआं निकलता है। इस धुएं के अंदर बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। वो टॉक्सिक केमिकल्स हमारे लिए काफ़ी खतरनाक है। तो इसको एक तरीके से बताया गया है कि इस टॉक्सिक केमिकल्स का ह्यूमन बींग्स के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि इसके अंदर पी एम टू पॉइंट फाइव बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। पी एम टू पॉइंट फाइव क्या होता है? पी एम टू पॉइंट फाइव का मतलब है particulate matter two point five. Particulate matter मतलब छोटे छोटे कंकड़ के टुकड़े, लगभग टू पॉइंट फाइव। आप कहोगे छोटे छोटे कंकड़ के टुकड़े क्या मतलब कि ये तो हम इनहेल ही नहीं कर पाएंगे, तो हम लोग इनहेल कर सकते हैं, सांस ले सकते हैं, उसको अंदर अपने हम खींच सकते हैं। तो आप कहोगे कंकड़ के टुकड़े को हम लोग कैसे खींच सकते हैं अपने सांस के थ्रू? तो देखो ये कंकड़ के टुकड़े बहुत छोटे हैं, बहुत छोटे मतलब ये एक बाल है आपका, ठीक है, आपका एक हेयर है। हेयर के हिसाब से जो ये ब्लू वाले डॉट है ना, ये पी एम टेन है, ये थोड़ा सा बड़े साइज में होता है। पी एम टू पॉइंट फाइव और छोटा होता है, इतना नन्ना सा है, आपके बाल से दस गुना ज़्यादा, सौ, सौ गुना ज़्यादा छोटा सा ये पी एम टू पॉइंट फाइव देखने को मिलेगा। ये अगर आप लोग इनहेल कर लेते हो, ये अगर हम लोग की बॉडी के अंदर जाता है तो इससे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज हो सकता है, ऐसी चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम को डैमेज होने के साथ साथ जो आपका लंग फंक्शन है, लंग के फंक्शंस कम हो सकते हैं, ठीक है, ऐसा बताया गया है। विमेंस के अंदर ये कम देखने को, सॉरी विमेंस के अंदर आपको ये काफ़ी देखने को मिलेगा, ठीक है। मेंस के अंदर भी मतलब काफ़ी है, आप कह सकते हो दोनों के अंदर, मैन विमेन के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ये बन चुका है आज के टाइम पर स्टबल बर्निंग। स्टबल क्या होती है? पराली होती है, जैसे मैंने आप लोगों को दिखाया। इसको जलाने, इसको जलाया क्यों जाता है? ताकि हम लोग अगली क्रॉप उगा सकें, अगली फसल लगा सकें, ठीक है, क्योंकि अगली फसल लगानी होती है। कुछ इस प्रकार के सीन निकल कर आते हैं स्टबल बर्निंग के। यहाँ पर आप देख पाओगे जलने के बाद कुछ इस प्रकार से ये चीज़ें हो जाती हैं। नाउ होता क्या है, इससे दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है पोल्यूशन पहली बात बहुत ज़्यादा हो रहा है, इससे बहुत ज़्यादा जहरीली गैसेस निकल रही हैं जो कि एनवायरनमेंट के साथ साथ ह्यूमन बींग्स के लिए खतरनाक है। प्लस यहाँ पर जो सॉइल का उपजाऊपना है वो खत्म हो जाता है। प्लस यहाँ पर क्या होता है, इतना ज़्यादा आग लगाने से जो सॉइल के अंदर नमी होती है वो भी यहाँ पर खत्म सी होने लगती है, ये आप देख पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने चर्चा किया था Haryana state employment of local candidate act 2020 के बारे में। तो हाल ही में हरियाणा सरकार ने बोला है कि जो हरियाणा के अंदर जितने भी फर्म्स हैं, जितने भी यहाँ पर आपको कंपनीज देखने को मिलेंगी, वहाँ पर हरियाणा के लोग ही काम कर सकते हैं। हरियाणा के लोगों के लिए 75% तक रिजर्वेशन यहाँ पर दिया गया है। और ये जो पूरा काम है, ये जो पूरा एक्ट है, ये काम करेगा पच्चीस सॉरी पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से। बोला गया कि मान लो एक ऐसा फर्म, एक ऐसी कंपनी जहाँ पे मिनिमम दस लोग हों, ठीक है, या फिर दस से ज़्यादा लोग वाली कंपनीज जो होंगी, मिनिमम दस या दस से ज़्यादा वाली जो कंपनीज होंगी वहाँ पे पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन दिया गया हरियाणा के लोगों को, वही लोग यहाँ पे काम कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे पचहत्तर परसेंट तक रिजर्वेशन दिया गया है सिर्फ उन्हीं जॉब्स के अंदर जो कि जॉब के अंदर आपको तीस हज़ार सैलरी मिल रही है, तीस हज़ार रुपया मिल रहा है वहाँ पर, जहाँ पर भी तीस हज़ार रुपये मिल रहा है हरियाणा के अंदर, हरियाणा के अंदर उन तीस हज़ार रुपये की सैलरी तक सेवेंटी फाइव परसेंट तक जो लोग हैं वहाँ पर उस जॉब में हरियाणा वाले लोग ही रहने वाले हैं, ऐसा यहाँ पे बताया। बाहर का लोग कोई भी काम नहीं करेगा। बाकी जो पच्चीस परसेंट बचा उसके अंदर बाहर वाले लोग आके काम कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया। अब इससे काफ़ी बड़ा कंसर्न भी, कंसर्न ये है जो इन्वेस्टर पैसा लगा रहे थे वो लगाएंगे नहीं, वो भाग जाएंगे यहाँ से। जो इंडस्ट्रीज़ है वो भी भागेंगी, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ को चाहिए एक टैलेंट, बाहर से निकला हुआ टैलेंट, एक बेहतर सा टैलेंट चाहिए, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी कंसर्न देखने को मिल रहा है। प्लस उसके बाद आ, हमारे संविधान के अगेंस्ट में भी है ये सब, क्योंकि संविधान के अंदर हमारे आर्टिकल 14 में इक्वालिटी के बारे में चर्चा की गई है। आर्टिकल 15 में बोला गया कि आप कोई भेदभाव नहीं करोगे, लेकिन भेदभाव हो रहा है यहाँ पर। आर्टिकल 16 में यहाँ पर कोई भेदभाव के लिए बात बातचीत की गई है, कोई मतलब भी भेदभाव हो रहा है। आर्टिकल 19 में बोला गया है कोई भी व्यक्ति इधर से उधर ट्रैवल कर सकता है हमारे टेरिटरी के अंदर, उसके ऊपर रोक लगाई जा रही है। तो कहीं ना कहीं हमारे संविधान के अगेंस्ट में ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, ये हमने डिस्कस किया था। देन उसके बाद काहो विलेज के बारे में चर्चा की गई थी। आंध्र प्रदेश के अंदर ये आपको काहो विलेज देखने को मिलेगा, सॉरी अरुणाचल प्रदेश के अंदर, ठीक है। अभी क्या है, काहो विलेज को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री बनने वाली है। काहो यहाँ पर एक पहला गांव पड़ता है, चाइना के बॉर्डर के पास एक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, अंजो डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर। यहाँ पे आप देख पाओगे ये चाइना हो गया, इधर अरुणाचल प्रदेश हो गया। इस अरुणाचल प्रदेश में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट, लगभग ग्यारह डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि चाइना से बॉर्डर को शेयर करते हैं। इसमें से एक डिस्ट्रिक्ट ये है अंजो। इस अंजो के अंदर यहीं बॉर्डर के पास में एक काहो गांव है, ठीक है। वहां पर बहुत कम लोग रहते हैं। इनफैक्ट एक सेंसस हुआ था 2011 के अंदर, जिसके थ्रू बताया गया काहो गांव के अंदर सिर्फ और सिर्फ 65 लोग रहते हैं, जहां पर जो पढ़ाई लिखाई का रेट है वो 64% के आसपास है। जो लोग रहते हैं वो एक मेयर ट्राइब है। अब यहाँ पे चर्चा में क्यों है, क्योंकि जो मेयर ट्राइब है इन्होंने भारत को बहुत सपोर्ट किया था, क्योंकि आपको मालूम होगा 1962 के अंदर चाइनीज अटैक देखने को मिला, इंडिया चाइना वॉर हुआ, वहाँ पर काहो जो के अंदर जो मेयर ट्राइब है उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया भारत को। इसी वजह से यहाँ पर इसके ऊपर एक कमेंट्री, सॉरी एक हाँ यहाँ पर एक आप कह सकते हो डॉक्यूमेंट्री बनने वाली है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश की सारी ट्राइब्स के बारे में आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ये सारे नाम यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। प्लस उसके बाद यहाँ पर एक और इन्फॉर्मेशन है, जो यहाँ पर ये गांव है ना, इसको अलग किया जाता है लोहित रिवर से। लोहित रिवर इस गांव को अलग कर देते हैं। लोहित रिवर के बारे में समझ लेना, लोहित रिवर एक ट्रिब्यूटरी, एक सहायक सहायक नदी है ब्रह्मपुत्रा रिवर की। इसके बारे में आपको एक आइडिया रखना है। ब्रह्मपुत्रा रिवर चाइना से निकल कर आती है, चाइना के अंदर ये सियांग दियांग के नाम से जानी जाती है और उसके बाद यहाँ पर इंडिया में ब्रह्मपुत्रा कहलाती है। इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है, ठीक है। यहाँ आप लोग ये देख सकते हो ब्रह्मपुत्र रिवर ऊपर सियांग से निकल कर आ रही है, देन उसके बाद यहाँ पर इंडिया में ये एंटर कर जाती है। उसके बाद एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था गॉडेस अन्नपूर्णा आइडल के बारे में। तो हाल ही में एक बहुत ज़्यादा पुरानी गॉड एक मूर्ति थी ये वाली, आप देख पाओगे, ठीक है, खासकर मूर्ति तो ये वाली है, इनको गॉडेस अन्नपूर्णा बोला गया है। क्या हुआ कि इनकी जो मूर्ति है इसकी स्मगलिंग की गई थी, इसको ले जाया गया था इलीगल तरीके से, भारत से बाहर ले जाया गया कनाडा के अंदर। तो अब क्या हुआ है, अब यहाँ पर गॉडेस अन्नपूर्णा को वापस से भारत लाया गया। इसी वजह से चर्चा में आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। तो गॉडेस अन्नपूर्णा को भारत में लाया गया है। भारत में जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसी ने यहाँ पर इस पूरे स्टैचू को रिसीव किया है। गॉडेस अन्नपूर्णा की बात करें तो यहाँ पर इनको गॉडेस ऑफ फूड भी बोला जाता है, ठीक है, एक तरीके से खान की दे, खाने की देवी बोला जाता है। इनके हाथ में एक हाथ में खीर का कटोरा है, दूसरे हाथ में एक चम्मच आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो पूरा स्टैचू बना है ये बनारस स्टाइल के अंदर बना है, ठीक है, आप कह सकते हो बनारसी स्टाइल के अंदर देखने को मिलेगा। वाराणसी को हम लोग यहाँ पर बनारस भी बोलते हैं, बनारस अलग अलग स्पेलिंग आप देख पाओगे इसको लेकर। तो वाराणसी जो है एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट शहर ये देखने को मिलेगा, हिंदू होली सिटी है। वाराणसी के अंदर आपको एक मंदिर देखने को मिलेगा जिसका नाम है काशी विश्वनाथ मंदिर। तो ये जो मूर्ति है अब यहाँ पे भारत के अंदर आ चुकी है। इस मूर्ति को काशी विश्वनाथ मंदिर के अंदर स्थापित किया जाएगा। काशी विश्वनाथ मंदिर के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ, ये एक मोस्ट फेमस हिंदू टेम्पल है जो कि शिवजी को डेडिकेट किया गया है। प्लस वाराणसी के अंदर ये लोकेटेड है उत्तर प्रदेश में। जो ये टेम्पल है ये गंगा रिवर के वेस्ट बैंक पर लोकेटेड है। इस रिवर को सॉरी इस टेम्पल को बनाया गया था सेवनटीन एटीज़ में बाय मराठा मोनार्क, एक महारानी अहिल्याबाई होलकर थी, इनके थ्रू यहाँ पर इसको बनाया गया था। इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है। देन उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको बताया ये जो मूर्ति है इसको भारत में रिसीव करने वाली बॉडी है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इसके बारे में जान लो, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो archaeological survey of India ministry of culture के अंडर में आता है, ठीक है। इसका मेन काम क्या है कि यहाँ पर खुदाई करके जो नई नई चीज़ें मिलती रहती हैं, जो पुराने ज़माने में लोग काम करते थे, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर रिसर्च वगैरह ये करता रहता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को 1861 में बनाया गया था अलेक्जेंडर कनिंघम के थ्रू। अलेक्जेंडर कनिंघम यहाँ पर पहले डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। प्लस यहाँ पर अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर कनिंघम को हम लोग फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी बोलते हैं। इसके बारे में आपको आइडिया रखना है। आज का लास्ट आर्टिकल बात करता है श्रीनगर के अंदर यहाँ पर एक क्रिएटिव सिटी नेटवर्क को बनाया गया, सॉरी श्रीनगर के अंदर एक यूनेस्को के थ्रू एक सॉरी यहाँ पे यूनेस्को के थ्रू एक लिस्ट मेंटेन की जाती है, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. UNESCO एक लिस्ट बना के चलता है जहाँ पर बहुत सारे शहरों को डालता है जहाँ पर एक क्रिएटिव काम किया जा रहा हो। तो यहाँ पर क्या हुआ है, अभी हाल ही में श्रीनगर को एक छठी, श्रीनगर आज के टाइम पर भारत का एक छठा शहर है जिसको एक तरीके से इस लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। क्यों? क्योंकि श्रीनगर के अंदर जो क्रिएटिविटी क्राफ्ट वगैरह है वो काफ़ी हद तक अलग से देखने को मिलता है। श्रीनगर के अलावा बहुत सारे और भी शहर हैं जैसे मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद, वाराणसी, जयपुर, ठीक है। श्रीनगर शहर की बात करें तो यहाँ पर इसको क्रिएटिव सिटी के तौर पर डेजिग्नेशन दिया गया है। और उसके बाद बोला जाता है यहाँ पर श्रीनगर के अंदर आपको क्राफ्ट वर्क काफ़ी हद तक अच्छा देखने को मिलेगा। क्राफ्ट के साथ साथ फोल्क आर्ट्स काफ़ी ज़्यादा हैं। प्लस उसके बाद भारत के और भी बहुत सारे शहर हैं जो कि यहाँ पर इसी यूनेस्को की लिस्ट के अंदर पाए जाते हैं अपने क्रिएटिविटी की वजह से, जैसे श्रीनगर हो गया फोल्क आर्ट की वजह से, मुंबई हो गया फिल्म की वजह से, हैदराबाद गैस्ट्रोनॉमी की वजह से, चेन्नई हो गया क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक की वजह से, जयपुर हो गया क्राफ्ट और फोल्क आर्ट की वजह से, वाराणसी हो गया क्रिएटिविटी सिटी ऑफ म्यूजिक की वजह से। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। नाउ मैं आप लोगों को अब यूनेस्को के बारे में बता देता हूँ। यूनेस्को एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की। इसको बनाया गया था 1945 में। ये पेरिस फ्रांस के अंदर लोकेटेड है। अलग अलग बहुत सारे इनिशिएटिव यूनेस्को के थ्रू चलाए जाते हैं, या यहाँ पर पढ़ सकते हो। प्लस यूनेस्को अलग अलग रिपोर्ट्स को पब्लिश करता है। एक है यूनेस्को साइंस रिपोर्ट, एक है ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट, एक है state of the education report. तो इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है। तो गाइज ये था हमारा रिवीजन। हमने मंडे से लेकर सैटरडे तक जो भी आर्टिकल डिस्कस किया है। बाय द वे सैटरडे के आर्टिकल हमने यहाँ पर रिवीजन नहीं किया है क्योंकि सैटरडे का जो रिवीजन है वो हमारे कल के वीडियो में होने वाला ही है। मंडे का जब मैं डिस्कशन शुरू करूँगा तो मैं आपको रिवीजन दूंगा ही सैटरडे के आर्टिकल्स का, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर वापस इसको इंक्लूड नहीं किया है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। आई होप आपको सभी आर्टिकल वापस रिवाइज हो चुके हैं, काफ़ी डिटेल में हमने डिस्कस किया है। और इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।